नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे बिहार की तमाम खबरों की तरफ। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर जेडीयू की रणनीति पल पल बदल रही है और पार्टी कभी सीएम नीतीश कुमार से यूपी में चुनाव प्रचार नहीं कराना चाहती थी तो अब कभी उतारना चाहती है। और अब स्टार कैंपेनर्स की एक नई लिस्ट जारी की गई है और इस नई लिस्ट में नीतीश कुमार को उत्तर प्रदेश चुनाव में ले जाने की तैयारी है और जेडीयू के स्टार कैंपेनर लिस्ट चौथे चरण के लिए दी गई है और इस चौथे चरण के चुनाव में पहले नंबर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम है और दूसरे नंबर पर राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का है। और वहीं बात की जाए तीसरे नंबर की तो तीसरे नंबर पर केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह को रखा गया है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आरसीपी सिंह पिछले लिस्ट में शामिल नहीं थे, लेकिन चौथे चरण के चुनाव के लिए अलग से स्टार प्रचारकों की लिस्ट में नीतीश कुमार और आरसीपी सिंह को शामिल किया गया है और इस लिस्ट में बिहार सरकार के तीन मंत्रियों को भी उतारा जा रहा है और लेकिन बिहार के प्रदेश अध्यक्ष को इसमें जगह नहीं दी गई। और वहीं पंद्रह स्टार प्रचारकों की लिस्ट में जल संसाधन मंत्री संजय झा, भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान स्टार प्रचारक होंगे। और वहीं इस लिस्ट में बिहार के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा को जगह नहीं दी गई है। हालाँकि पार्लियामेंट्री बोर्ड के चेयरमैन उपेंद्र कुशवाहा चुनाव प्रचार में जाएँगे और अब सीएम नीतीश कुमार यूपी में चुनाव प्रचार करने जाएँगे तो जाहिर सी बात है वहाँ के सत्तारूढ़ दल बीजेपी के खिलाफ हल्ला बोलेंगे और वही मुख्यमंत्री ये बताएँगे कि बीजेपी किस तरह से उत्तर प्रदेश में फेल है और उन्होंने किस तरह से बिहार के अंदर बेहतर प्रशासन चलाया। और वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने शराबबंदी कानून को भी वहां प्रचारित करेंगे और बताएँगे कि बिहार में शराबबंदी कानून लागू होने के बाद क्राइम से लेकर तमाम चीजों में बेहतरी आई है, क्योंकि जेडीयू यूपी में बीजेपी के साथ गठबंधन करना चाहती थी, लेकिन जेडीयू को बीजेपी ने कोई तरजीह नहीं दी और इसके बाद जेडीयू बीजेपी के खिलाफ वहाँ चुनाव लड़ेगी और जिसमें जेडीयू के तमाम नेता बीजेपी पर हल्ला बोलेंगे। बिहार विधान परिषद चुनाव के लिए एनडीए में 24 सीटों का बंटवारा हो गया और हम और वीआईपी को एक भी सीट नहीं दी गई। और वहीं केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस को बीजेपी ने अपनी एक सीट दी है और बीजेपी को 12, जेडीयू को 11 और एक सीट पशुपति पारस के हिस्से में गई है। और वहीं सीटों के बंटवारों के बाद प्रत्याशियों के चयन को लेकर सरगर्मी भी बढ़ गई है और बीजेपी और जेडीयू ने करीब करीब अपने उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए और इधर बीजेपी ने 10 नाम तय कर लिए और 9 स्थानीय प्राधिकार वाले पूर्व विधान पार्षदों पर ही बीजेपी दांव लगाएगी। और वहीं औरंगाबाद और सिवान में पेच फंसा हुआ है और औरंगाबाद के पूर्व विधान परिषद राजन कुमार सिंह ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया और सिवान के पूर्व विधान पार्षद टुन्ना जी पांडे बीजेपी छोड़ चुके और इस वजह से दोनों सीटों पर प्रत्याशियों के नाम तय होते ही बीजेपी एक साथ प्रत्याशियों के नाम की औपचारिक घोषणा कर देगी। और इस बीच चर्चा है कि सिवान में बीजेपी से नीरज तिवारी और मनोज सिंह दौड़ में सबसे आगे हैं। हालाँकि ओम प्रकाश यादव ने मनोज सिंह के नाम पर विरोध शुरू कर दिया और इस पर एलजेपी से बीजेपी आई नूतन सिंह सहरसा स्थानीय प्राधिकार से फिर चुनाव की तैयारी कर रही है और नूतन सिंह मंत्री नीरज सिंह बबलू की पत्नी है और बीजेपी के नौ नाम जो संभावित है, वहीं जेडीयू कोटे में 11 सीटें गई हैं और इसको लेकर जेडीयू ने भी अपनी तैयारी कर दी है। जिन उम्मीदवारों को जेडीयू आलाकमान ने संकेत दिए, वो अपने क्षेत्र में चुनाव की तैयारियों में भी लग गए हैं और अपने स्थानीय प्राधिकार के वोटर से संपर्क भी बढ़ा रहे हैं और इसमें मंत्री सुमित सिंह की पत्नी सपना सिंह भी तैयारी कर रही है और सपना सिंह मुंगेर स्थानीय प्राधिकार से तैयारी में और वहीं जेडीयू के संभावित उम्मीदवार एनडीए के बंटवारे में एक सीट पशुपति पारस को भी मिली है। और वैशाली के सामाजिक कार्यकर्ता भूषण राय रविवार को अपने समर्थकों के साथ राष्ट्रीय लोकदल जनशक्ति पार्टी में शामिल हो गए और पारस ने नई दिल्ली में उन्हें पार्टी की सदस्यता भी दिलाई और भूषण राय वैशाली स्थानीय प्राधिकरण से विधान परिषद चुनाव में रालोजपा के उम्मीदवार हो सकते हैं। केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस अपनी पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति को मजबूत बनाने की कवायद में जुटे हैं और वो अपने संगठन की मौजूदगी पंचायत स्तर पर दर्ज कराना चाहते हैं और ये तब होगा जब कार्यकर्ता पूरी मुस्तैदी के साथ काम करेंगे। और इसी उद्देश्य से रालोजपा ने बिहार के सभी अड़तीस जिलों में जिला प्रभारियों की तैनाती कर दी और पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्रवण कुमार अग्रवाल के अनुसार प्रदेश अध्यक्ष प्रिंस राज ने जिला प्रभारियों की लिस्ट सोमवार को जारी कर दी है और पूर्व विधायक बनवारी राम को गया जिला का प्रभारी बनाया गया है और वहीं जबकि नरेश पासवान को बागा और अजय कुमार सिंह को मोतिहारी और सुधीर ओझा को सीतामढ़ी और शिवहर बिजुल सिंह को गोपालगंज और सिवान कामेश्वर सिंह को सारण से और वहीं संजीव रंजन उर्फ बिट्टू गुप्ता को मुजफ्फरपुर से और वहीं प्रमोद सिंह को दरभंगा के साथ समस्तीपुर और वहीं विजय कुमार सिंह को बेगूसराय के साथ खगड़िया और इसके अलावा रणविजय चौरसिया को पश्चिम चंपारण बेतिया और महेश चंद सिंह उर्फ सज्जन सिंह को सुपौल और वहीं कपिल देव यादव को सहरसा और मधेपुरा चंदन सिंह को अररिया और वहीं बात की जाए माधव सिंह की तो माधव सिंह को किशनगंज से जिला प्रभारी बनाया गया और वहीं रंजीत कुमार को कटिहार और आशुतोष कुमार पासवान को नवगछिया और राम शीश सिंह को भागलपुर और बांका और रागेंद्र भारती को लखीसराय और शेखपुरा और इसके अलावा रंजीत पासवान को मुंगेर और हरिओम गुड्डू को नालंदा और वहीं डॉक्टर मधुकर को नवादा से प्रभारी बनाया गया। और इसके अलावा अतुल कुमार सिंह को औरंगाबाद, मुंगेरी पासवान को आरा और तपेश्वर पासवान को जहानाबाद, कृष्ण बिहारी सिंह उर्फ तेज नारायण यादव को बक्सर के साथ कैमूर और शिवनाथ पासवान को रोहतास, नंद किशोर केसरी को पूर्णिया और राधाकांत पासवान को मधुबनी और सत्येंद्र पासवान को अरवल का जिला प्रभारी बनाया गया है। और वहीं पटना और जमुई जिले को विशेष परिस्थिति में प्रधान महासचिव केशव सिंह और वरीय उपाध्यक्ष मेहताब आलम संयुक्त रूप से देखेंगे। बिहार बोर्ड का एक चेहरा नकल वाला रहा है और नकल की एक तस्वीर पूरे देश में वायरल हुई और बिहार की शिक्षा व्यवस्था सवालों में आ गई है और टॉपर घोटाला से लेकर नकल के अन्य आरोपों के दाग से बिहार बोर्ड अब काफी हद तक बाहर निकल चुका है। और वहीं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने सिस्टम पर सवाल खड़े करने वाली शिक्षा की तस्वीर बदल दी है। और अब बोर्ड परीक्षा 2022 के इंटर एग्जाम से पूर्व शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने नकल को लेकर अपील करते हुए इससे भविष्य के खतरे से आगाह किया है। और वहीं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित होने वाली साल 2022 की इंटर परीक्षा में नकल रोकने को लेकर बड़ी तैयारी है और 500 स्टूडेंट्स पर वीडियो कैमरा और हर कक्ष में सीसीटीवी कैमरे के साथ नकल रोकने की हर तैयारी की गई है। और अब सरकार भी नकल रोकने के लिए जागरूकता अभियान चला रही है। और बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने स्टूडेंट से अपील की है कि वो नकल कर अपना भविष्य बर्बाद ना करें। और उनका कहना है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 1 फरवरी 2022 से 14 तक चलेगी। और शिक्षा मंत्री ने आगे कहा कि छात्र छात्राओं की प्रतिभा क्षमता को सम्मान देने और उनके शैक्षिक प्रदर्शन को प्रतिष्ठित करने के लिए नकल विहीन परीक्षा के आयोजन को लेकर सरकार दृढ़ संकल्पित है। और इंटर परीक्षा पास करने के बाद छात्र छात्राएं विभिन्न तकनीकी और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के संस्थानों में नामांकन के लिए योग्य होते हैं, जहां अपनी प्रतिभा के बल पर कामयाबी हासिल कर अपने साथ साथ समाज और राज्यों को गौरवान्वित करते हैं। और वहीं शिक्षा विभाग के शराबबंदी से जुड़े आदेश ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है और आदेश को तुगलकी फरमान बताते हुए आक्रोशित शिक्षक अब 6 फरवरी को राज्य की सभी 38 जिलों में सीएम नीतीश कुमार का पुतला जलाएंगे। और वहीं इस दौरान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का भी पुतला जलाया जाएगा। और वहीं बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ ने आंदोलन तेज करने की चेतावनी दी है।
सभी जिलों में संगठनों को हर स्तर पर विरोध प्रदर्शन करने को कहा है और अगर आदेश वापस नहीं लिया जाता तो स्कूल खुलने के बाद शिक्षकों का आंदोलन और उग्र हो जाएगा। और बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप कुमार पप्पू ने कहा कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के प्रांतक 101 को पत्र जारी कर शिक्षकों को शराब पीने वालों को चिन्हित कर सूचना देने की दायित्व सौंपी गई थी और जो शिक्षा जगत और शिक्षकों के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है और ऐसे आदेश से शिक्षा व्यवस्था चौपट होगी। और पप्पू ने आगे कहा कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत माननीय न्यायालय और सरकार के मुख्य सचिव ने पत्र जारी कर शिक्षकों से किसी प्रकार की गैर शैक्षणिक कार्य नहीं लेने का आदेश कर चुके हैं और इसके बाद भी शिक्षा के अधिकार अधिनियम का सत्यानाश करने के लिए तुगलकी फरमान जारी किया जा रहा है। और अब बिहार में शिक्षकों को शिक्षण कार्य से अन्य कार्यों में लगाने का खेल चल रहा है और कहा कि शिक्षकों द्वारा खुले में शौच करने वाले व्यक्तियों की पहरेदारी, चावल का बोरा बेचकर राशि जमा करने का आदेश समेत दर्जनों और शैक्षणिक जैसे दायित्व दिया जा चुका है। और स्पष्ट है कि सरकार शिक्षकों को अपमानित कर बच्चों के मौलिक अधिकार शिक्षा को चौपट करना चाहती है। और शिक्षक संघ ने रविवार को सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और शराबियों को पकड़वाने संबंधित आदेश की प्रतिक्रिया जलाई और यहाँ के ऐसे आदेश को संघ कभी नहीं मानेगी और ऐसे आदेश वापस नहीं हुआ तो राज्य भर में आंदोलन किया जाएगा। और इसी क्रम में 6 फरवरी 2022 को सभी जिला मुख्यालय पर मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री का पुतला फूंक कर आंदोलन तेज किया जाएगा। मुजफ्फरपुर जिले के मनिहारी थाना क्षेत्र के मरीचा में प्रेमिका से मिलने आए प्रेमी को लोगों ने रंगे हाथ पकड़ लिया और फिर उसे बिजली के पोल से बांधकर जमकर पिटाई की गई। और इस दौरान किसी युवक ने इसका वीडियो बना डाला और सोशल मीडिया पर डाल दिया और दो मिनट से अधिक के इस वीडियो में आक्रोशित भीड़ की ओर से युवक की पिटाई करते देखा जा सकता है। और पिटाई का यह मामला मनिहारी पुलिस के संज्ञान में भी पहुंचा और वहीं थानेदार अजय पासवान ने जांच शुरू कर दी और उन्होंने कहा कि जिस गांव का यह वीडियो बताया जा रहा है वहां पर पुलिस छानबीन करने गई तो लेकिन कोई भी इस संबंध में जानकारी नहीं देने से बच रहा है।
और वीडियो फुटेज के माध्यम से पुलिस इसमें दिख रहे लोगों की पहचान कर आगे की कार्रवाई कर रही है और कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और वीडियो सोमवार रात का है और युवक अपनी प्रेमिका से मिलने उसके घर रात के अंधेरे में पहुंच गया था और इसी दौरान आहट सुनकर युवती के परिजनों की नींद खुल गई और उन लोगों ने युवक को रंगे हाथ दबोच लिया और इसके बाद आसपास से भी काफी संख्या में लोगों की भीड़ मौके पर जुट गई और पहले तो युवक को बिना बांधे ही पिटाई की गई, लेकिन जब वो भागने लगा तो भीड़ ने उसे दौड़ाकर दबोच लिया और फिर बिजली के पोल से बांधकर पीटा गया। और एक ग्रामीण ने नाम ना बताने की शर्त पर बताया कि युवक भी आसपास का ही रहने वाला था और उसके परिजनों को इसकी सूचना दी गई थी और बाद में उन लोगों के माफी मांगने और भविष्य में दोबारा ऐसी गलती नहीं करने पर युवक को छोड़ दिया गया। और थानेदार ने बताया कि किसी ने लिखित शिकायत अब तक थाने में दर्ज नहीं कराई है, लेकिन पुलिस अपने स्तर से इसकी जांच कर रही है। और वहीं पप्पू यादव अपने सोशल मीडिया हैंडल से उत्तर प्रदेश चुनाव में योगी आदित्यनाथ को ललकार रहे हैं और वो भी ऐसी वैसी भाषा में नहीं, बिल्कुल रंगधारों वाली भाषा में। और पप्पू यादव ने Twitter हैंडल पर पोस्ट किया कि मैं यूपी से नहीं हूं, वरना वहां के कायर सीएम को पद पर रहते उनकी गर्मी ठंडी कर देता। और यादव आगे लिखते हैं कि ना गरिमा, ना तमीज, ना लोक लाज है और अहंकार टपक रहा है और ये रावण के बाप है। और इस बयान के बाद बिहार की राजनीति गर्मा गई है और पप्पू यादव के इस बयान पर बीजेपी के नेता खासे नाराज हो गए हैं और पप्पू यादव के इस बयान के बाद बीजेपी ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। और बीजेपी प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि पप्पू यादव बिल्कुल जाहिल व्यक्ति हैं और वो भले अपने दामन को साफ करते फिर रहे हैं, लेकिन उनका दामन कभी साफ नहीं होने वाला और जो उनकी पुरानी प्रवृत्ति है उनके जुबान से आ ही जाती है। और पटेल ने कहा कि योगी आदित्यनाथ यूपी जैसे बड़े राज्य के मुख्यमंत्री और संवैधानिक पद पर है और उनके बारे में इस तरह की भाषा का उपयोग करना ये बताता है कि पप्पू यादव का संस्कार क्या है। और वहीं पप्पू यादव को लोग भली भांति जानते हैं और पूरा बिहार उनके चरित्र को जानता है और इस तरह से संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति के बारे में आक्षेप लगाना ये जाहिल बात है और जाहिलों से इससे ज्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती। और वहीं इससे पहले बिहार एनडीए में शामिल वीआईपी दल के सुप्रीमो मुकेश सहनी ने भी बीजेपी पर हमला बोलते हुए ये कहा कि मोदी योगी जिंदाबाद नहीं कहेंगे, जरूरत पड़ने पर मुर्दाबाद बोलेंगे। दरअसल मुकेश सहनी बिहार विधान परिषद के तहत होने वाली 24 सीटों के चुनाव में शामिल होना चाहते थे और उसमें सीट चाहते थे, लेकिन बीजेपी जेडीयू ने आपस में सीट का बंटवारा कर लिया और मुकेश सहनी को एक भी सीट नहीं मिली और उसके बाद मुकेश सहनी बगावती हो गए और लगातार बीजेपी के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं।
वहीं लखीसराय में शातिर अपराधियों ने फिल्मी अंदाज में दिन दहाड़े घर में घुसकर लूट की वारदात को अंजाम दिया है और बॉलीवुड फिल्म स्पेशल 26 की तरह कुल छह लोग इनकम टैक्स अधिकारी बनकर घर में घुसे और करीब 35 लाख की लूट चलते बने और वहीं इसमें 25 लाख कैश के साथ 10 लाख रुपए के जेवरात शामिल है। और इन फर्जी इनकम टैक्स अधिकारियों की गाड़ी से आने और घर में घुसने की तस्वीरें और सीसीटीवी में कैमरे में रिकॉर्ड हो गई और पुलिस अब इस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर इन्हें पकड़ने में लगी है। और वहीं पीड़ित बालू के ठेकेदार संजय कुमार सिंह है, जो कबिया थाना इलाके में न्यू कोर्ट एरिया मोहल्ले में रहते हैं। और वहीं संजय सिंह घटना के वक्त ही अपने घर पर पहुंचे थे और उन्हें भी पहले गाड़ी में बिठाया गया और फिर घर के अंदर बंद कर दिया गया और वहीं कहा गया कि इनकम टैक्स ऑफिस आइए, वहीं सभी सामानों का मिलान होगा। और संजय सिंह जब इनकम टैक्स ऑफिस पहुंचे तो पता चला कि वहां से ऐसी कोई कार्रवाई ही नहीं हुई है। और इसके बाद उन्होंने कबिया थाना को पूरे घटना की सूचना दी। और संजय सिंह के घर में लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज में दिख रहा है कि स्कॉर्पियो गाड़ी से कुल सात लोग आए थे और इनमें दो महिलाएं भी थीं और सभी ने चेहरे पर मास्क लगा रखा था, इसलिए कोई इनका चेहरा भी नहीं देख सका। और घर में मौजूद सदस्यों के अनुसार उन्होंने आते ही सबसे पहले सबके मोबाइल छीन लिए और फिर अलमीरा में और गोदरेज में से सामान निकालने लगे। और वहीं घर में करीब 25 लाख रुपए कैश रखे हुए थे, जिसे अपने कब्जे में ले लिया और फिर गहने भी ले लिए गए। और इसी बीच संजय सिंह को किसी तरह जानकारी मिली तो वो घर पहुंचे और उन्हें भी अधिकारी होने का ढोंस दिखाकर बंधक बना दिया गया। और लूट के बाद सभी ने घर का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया और निकल गए। और संजय सिंह ने किसी तरह बाहर से गेट खुलवाया और भागे भागे जब इनकम टैक्स ऑफिस पहुंचे तो पूरा मामला खुला। और घटना की जानकारी मिलने के बाद कबिया पुलिस पूरे मामले की जांच में लगी है। और वहीं सदर एसडीपीओ रंजन कुमार ने कहा है कि सीसीटीवी के आधार पर हम जांच कर रहे हैं। और वहीं रेलवे भर्ती बोर्ड की परीक्षाओं को लेकर हाल में हुए जबरदस्त बवाल और उस पर हुई रेल मंत्रालय की फजीयत के बाद अब एक मजेदार मामला सामने आया है। और एनर्जी सेक्टर की देश की सबसे बड़ी कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड यानी नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने रेलवे को लेटर लिखकर अपनी परीक्षा का नाम कंपनी के नाम जैसा आरआरबी एनटीपीसी रखने पर आपत्ति दर्ज कराई है। और नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने रेलवे को पत्र लिखकर कहा है कि वो अपनी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज की परीक्षा का पूरा नाम लिखे, जिससे आम लोगों में इसे लेकर कोई कंफ्यूजन ना हो। और एनटीपीसी लिमिटेड देश की सबसे बड़ी बिजली उत्पादक कंपनी है और ये एक सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। लेकिन रेलवे भर्ती बोर्ड ने अपने नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज परीक्षा को एनटीपीसी परीक्षा का नाम दे दिया था और इसके रिजल्ट को लेकर पिछले दिनों छात्रों ने जबरदस्त विरोध किया था और एनटीपीसी लिमिटेड का कहना है कि इसके कारण उन्हें बदनामी झेलनी पड़ रही है और कंपनी ने रेलवे से इस परीक्षा का नाम बदलने की अपील की है, जिससे भविष्य में इस तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो। आरआरबी यानी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज यानी एनटीपीसी की परीक्षा ली थी और इसके रिजल्ट और परीक्षा के पैटर्न में बदलाव से नाराज छात्रों ने बिहार और यूपी में तीन दिनों तक जबरदस्त प्रदर्शन किया था और कई स्थानों पर आगजनी और हिंसा की घटनाएं भी सामने आई थी और इसमें रेलवे की संपत्ति को काफी नुकसान पहुंचा था। वहीं रेलवे की सफाई और छात्रों की समस्याओं को लेकर कमेटी बनाए जाने के बाद अब छात्रों का गुस्सा कम हुआ है, लेकिन मामले में रेलवे की जबरदस्त फजीहत हुई है और ऐसे में नाम में समानता होने से एनटीपीसी लिमिटेड भी इसका बेवजह भुक्तभोगी बन गया है।